आप देख रहे हैं इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजाया दो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों जासी के मवरानीपूर गुराठा मालक बस सडगदुर घटना में मोटर साइकल सवार एक महिला की मृत्ति हो गई मितक नीधी के सरसो संतोस कुमार निवासी ग्राम तिलारा ने बताया कि सान काल मेरे पुत्र दिने अपनी पत्नी नीधी को मोटर साइकल पर बैठा कर मौरानीपूर से ग्राम तिलारा लेके जा रहा था जब अच्छाडी बाबा मंदिर के पास पहुचा ग्यातवहन ने पीछ इसे टककर मार दी जिसमें नीधी गंबीर उप से खायल हो गई वही पुलिस छेतरादिकारी मौरानीपूर ने बताया कि ब्रेकर पर मोटर साइकल चड़ने के दोरान महिला मोटर साइकल से गिर कर खायल हो गई थी जिसे सीएस्थी मौरानीपूर लाया गया हलत गंभीर होने पर मेडिकल कॉलेज भेज दिया गया लेकिन रास्ते में ही उसकी मिर्ती हो जाने पर थाना लचुरा पुलिस को सुचना दी गई पुलिस ने सब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम ही तू भेज दिया और मामले की जाच की जा रही है इंडन प्राइम नियूस के लिए जासु समवादा ता नरेंदी कुमार की रिपोर्ट इस समवन में आज सवेरे थाना लहचुरा पर CSC महू से एक मेमो प्राप्त हुआ कि एक 33 वर्ष युग महिला जिसका नाम निधी पतनी दिनेश निवासी ग्राम तेलरा की है का इलाज के दौराल जो ही मृत्य हो गई है प्राप्त जर्णकरे पी थाने दौरा मौके पहुचकर विदिक कारवाई करते हुए पंचातना में की कारवाई खरी गई उस दौरान यह ग्यात हुआ कि परेजोनों के माद्यम से कि यह बाइक पे जा रही थी अपने पती के साथ दिरेश के साथ और जो है एक स्पीड बेकर पर जो है लाड़ी की असुन तोलित होने पर गिरने से उससे गिर के उसको चोटा गई इससे उसके मित्ती हो गई है हुआ